Hello everyone, welcome to apnasapnajrf and welcome to this video. मैं हूं कोमल शर्मा और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं about the plant hormone gibberellin के बारे में। आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज हम इस हार्मोन के बारे में क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। तो अभी हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है for CSIR-NET LIFESCIENCE JUNE 2024 के लिए और उसमें हमने स्टार्ट किया है प्लांट फिजियोलॉजी को, जो कि यूनिट नंबर 6 है, और उसमें भी हमने स्टार्ट किया है प्लांट हार्मोन्स, और प्लांट हार्मोन में भी हम आज पढ़ने वाले हैं अबाउट द जिब्रेलिन। ऑक्सिन के बारे में हमने पढ़ लिया है, विद इन 4 वीडियोस हमने इस टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है और आज हम पढ़ने वाले हैं plant hormone number 2 that is gibberellin. ये इसका फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जिब्रेलिन के बारे में हम क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि ये प्लांट हार्मोन का डिस्कवरी कैसे हुआ था। फिर हम पढ़ेंगे इसके इंट्रोडक्शन के बारे में कि ये हार्मोन क्या होते हैं, इनके स्ट्रक्चर्स कैसी होती है और थोड़ा बहुत फंक्शन देखेंगे। इसके बाद ये बनते कैसे हैं, कहाँ बनते हैं और कैसे बनते हैं वो हम पढ़ेंगे, और ऐसे कौन-कौन से सब्सटेंस हैं जो इसकी बायोसिंथेसिस को रोक सकते हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो हम यहाँ पढ़ेंगे। उसके बाद हम सिग्नलिंग के बारे में पढ़ेंगे कि जो जिब्रेलिन है वो, अ, काम कैसे करता है प्लांट के अंदर। फिर म्यूटेशन अगर इसमें हो जाता है तो कौन-कौन से कैरेक्टर प्लांट के अंदर डेवलप होते हैं, और लास्ट में जो फंक्शन है उसके डिटेल में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कवरी कवर कर लेंगे, इंट्रोडक्शन हम पढ़ लेंगे और बायोसिंथेसिस के बारे में भी हम पढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम सिग्नलिंग कर लेंगे और उससे नेक्स्ट वीडियो में हम म्यूटेशन एंड फंक्शन करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम इसके PYQs को कंप्लीट कर लेंगे। यानी 4 वीडियोस के अंदर भी लगभग ये पूरा टॉपिक हम कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डिस्कवरी से कि ये जो प्लांट हार्मोन है जिब्रेलिन, इसका डिस्कवरी कैसे हुआ है। अगर आपने ऑक्सिन पढ़ा है मेरे साथ में तो आपको पता होगा कि ऑक्सिन की जो डिस्कवरी है वो भी एक्सीडेंटली हुई थी। यानी कि दो साइंटिस्ट थे, वो फोटोट्रोपिज्म के बारे में पढ़ रहे थे। ये क्या होता है, जैसे एक प्लांट होता है और जिस साइड से उसके पास सनलाइट आ रही होती है वो उस साइड बैंड हो जाता है, उसे हम बोलते हैं फोटोट्रोपिज्म। तो जो साइंटिस्ट उसके बारे में पढ़ रहे थे तो उन्होंने देखा कि एक सब्सटेंस है, एक केमिकल है जो प्लांट में फॉर्म होता है और उस केमिकल की वजह से ही वो प्लांट जो है अपने आप को बैंड करता है। उस केमिकल का नाम क्या है, ऑक्सिन। इस तरीके से ऑक्सिन का डिस्कवरी हुआ था। ऐसे ही अगर हम बात करें, अ, जीए के बारे में यानी जिब्रेलिन के बारे में, तो उसकी डिस्कवरी भी कुछ इसी तरीके से हुई थी। देखिए हुआ क्या है कि जो जिब्रेलिन है, जिसको हम शॉर्ट में जीए भी लिख सकते हैं, यानी कि जिब्रेलिक एसिड या फिर जिब्रेलिन, तो हम हालांकि काफी बड़ा सा नाम है लिखने में भी बोलने में भी, तो उसको हम जीए से बोलेंगे।
तो जीए की जो डिस्कवरी हुई है वो एक डिसीज से रिलेटेड है, यानी कि एक, देखो मैं आपको बताती हूँ हुआ क्या था। जापान के अंदर सबसे पहले इस हार्मोन को डिस्कवर किया गया था। कैसे? वहां पर जो है राइस का क्रॉप लगा हुआ था, सीडलिंग लगी हुई थी। तो उन्होंने देखा कि पूरे खेत में कुछ प्लांट ऐसे हैं, मतलब कुछ राइस की सीडलिंग ऐसी है जो कि हाई हाइट में कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है। जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, ये जो पूरा फील्ड है इसमें राइस की सीडलिंग लगी हुई है और यहाँ पर एक ही प्लांट जो आप देख सकते हैं काफ़ी हाइट में जो है बड़ा हो गया है। फिर वहाँ पर साइंटिस्ट ने देखा कि क्या कारण है कि ये एक या फिर कुछ सीडलिंग जो है हाइट में इतना ग्रो क्यों कर रही है। फिर उन्होंने देखा कि उसके आसपास ये जो सीडलिंग है या फिर जो राइस का प्लांट है जो ज़्यादा ग्रो कर रहा है, उसके नीचे मतलब रूट वाले पोर्शन पे कुछ फंगस ने अटैक कर रखा है, यानी कि कुछ फंगस वहां पर प्रेजेंट है। फिर उस फंगस को लिया गया <clears throat> और देखा गया कि ये फंगस जो है कुछ केमिकल रिलीज करती है जो कि प्लांट की रूट से एंटर करता हुआ प्लांट के अंदर चला जाता है और वो केमिकल उस प्लांट की हाइट को बढ़ा रहा है। ठीक है, यहां तक हो गया। इसके बाद फिर देखा, मतलब उस केमिकल के बारे में स्टडी किया, सब कुछ देखा, ठीक है भाई ये जो केमिकल है फंगस रिलीज करती है जिसकी वजह से राइस की जो हाइट है वो बढ़ जाती है। फिर ऐसे ही कुछ डिस्कवरी हुई तो देखा कि प्लांट के अंदर भी सेम ऐसा ही सब्सटेंस बनता है जो कि वो फंगस ने बनाया था और प्लांट के अंदर इंट्रोड्यूस किया था, जिस वजह से प्लांट की हाइट बढ़ी थी। सेम केमिकल ऐसा ही प्लांट के अंदर भी फॉर्म होता है। लेकिन फिर बात आती है कि जब प्लांट के अंदर भी नेचुरली ऐसे सब्सटेंस फॉर्म होता है तो फिर नेचुरली हर एक राइस के प्लांट की लेंथ क्यों नहीं बढ़ी है? इसका कारण ये है क्योंकि जो फंगस है वो ज़्यादा अमाउंट में उस केमिकल को बनाती है और प्लांट के अंदर इंजेक्ट करती है। लेकिन अगर देखा जाए नेचुरली तो प्लांट में ये जो केमिकल बनता है वो काफ़ी कम कंसंट्रेशन में बनता है, इस वजह से प्लांट की जो लेंथ होती है वो नॉर्मल रहती है, ना कि एक्स्ट्रा हो जाती है। ठीक है, फिर बाद में डिस्कवरी हुई, इसके बारे में पता किया तो उसका नाम रखा गया जिब्रेलिन। ये एक ऐसा हार्मोन है जो प्लांट के अंदर बनता है और फंगस के अंदर भी बनता है। ठीक है, तो थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया है, अब इसको एक बार डिटेल में पढ़ लेते हैं कि किस तरीके से टेक्स्ट की फॉर्म में दिया हुआ है। देखो, जिब्रेलिन की जो डिस्कवरी है वो किसके रिलेटेड है? एक डिसीज की। उसका नाम क्या है? फूलिश सीडलिंग डिसीज, जिसको बेकाने भी बोलते हैं। अच्छा, इसका नाम ये ऐसा क्यों पड़ा है? क्योंकि देखो, अगर मानो आपके पास कोई प्लांट है, राइस का प्लांट है, जैसे हमने यहाँ एग्जांपल लिया है, तो कुछ प्लांट क्या है छोटे हैं हाइट में, कुछ क्या है बड़े हैं।
तो जैसे ही हम बड़े को देखते हैं तो क्या लगता है कि अच्छा इसकी हाइट अगर बड़ी है तो ये प्रोडक्शन भी ज़्यादा करेगा, यानी जो ग्रेन आते हैं राइस के, अगर उसकी हाइट बड़ी है तो उसके ग्रेन भी ज़्यादा होंगे, यानी कि हाइट बढ़ी तो प्रोडक्शन बढ़ा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। जिस राइस सीडलिंग की लेंथ बढ़ी थी उसमें प्रोडक्शन उतना ही कम था। ऐसा क्यों था? क्योंकि एक डिसीज के कारण हुआ है, एबनॉर्मल कंडीशन है, तो उसकी हाइट तो बढ़ जाती है फॉर श्योर, लेकिन उसमें जो ग्रेन होते हैं वो प्रेजेंट ही नहीं होते, होते भी हैं तो वो छोटे-छोटे से प्रेजेंट होते हैं, इस वजह से जो, अ, प्रोडक्शन है वो डिक्रीज हो जाता है। तो इस वजह से इसका नाम रखा गया फुलिश, यानी कि देखकर तो ऐसा लगता है कि प्रोडक्शन ज़्यादा होगा क्योंकि हाइट ज़्यादा है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। तो उस डिसीज को नाम दिया गया फुलिश सीडलिंग डिसीज, ठीक है। और जापान के अंदर ये जो वर्ड होता है फुलिश, इसको बेकाने बोलते हैं, तो यहाँ पर इस डिसीज का नाम बेकाने भी रखा गया है। देख-, देखिए लिखा है Bekane, also known as foolish seedling disease, is a fungal disease that affect rice seedling. ये क्या है? एक फंगस डिसीज है, मतलब फंगस इसको कोज करती है और कहाँ पर करती है? राइस का जो सीडलिंग होता है वहां पर, ठीक है। It is cause by the fungus. अच्छा, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है, उस फंगस का नाम भी आपको पता होना चाहिए। फंगस का नाम है जिब्रेला फ्यूजिकोराई, जिसको अब फिलहाल फ्यूजेरियम फ्यूजिकोराई के नाम से जाना जाता है। इसीलिए इस केमिकल का नाम जिब्रेलिन रखा गया था, क्योंकि इसको जिसने सिक्रीट किया था उसका नाम क्या था? जिब्रेला फ्यूजिकोराई। हालांकि इसको अब क्या बोलते हैं? फ्यूजेरियम फ्यूजिकोराई। यहाँ से एग्जैक्टली यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है गेट के अंदर, तो ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको इसको याद रखना है। Which infect plant through their root or crown and spread systemic, systematically within the plant. मतलब ये एंटर कहाँ से करता है? ये जो केमिकल है ये कहाँ से एंटर करता है? उसकी रूट से एंटर करता हुआ पूरे प्लांट में फैल जाता है। अब नॉर्मली टॉल प्लांट्स, अच्छा सिम्टम क्या है? अगर ये केमिकल जो फंगस ने रिलीज किया है, प्लांट के अंदर इंट्रोड्यूस किया है, अगर उसका अमाउंट ज़्यादा चला जाता है तो वहां पर प्लांट क्या हो जाता है? टॉल हो जाता है, उसकी लेंथ बढ़ जाती है, which leads to losing with pale thin leaves. देखो अब मानो अगर मेरे पास ये सीडलिंग है, इसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, लेकिन इसका जो स्टेम वाला पोर्शन है वो काफ़ी वीक होता है, जिस वजह से उसकी लेंथ को वो संभाल नहीं पाता है और वो गिर जाते हैं, ठीक है। जैसे आप यहाँ देख भी सकते हैं, ये ऐसे बड़ा है लेकिन बढ़ के ये ऐसे फॉल ऑफ हो गया है, ये बड़ा है लेकिन फॉल ऑफ हो गया है, ये बड़ा है लेकिन फॉल ऑफ हो गया है, और ये भी फॉल ऑफ हो जाएगा। तो इस वजह से होता क्या है, जब इसकी अबनॉर्मली टॉल प्लांट हो जाते हैं तो वहां पर लूजिंग की समस्या आ जाती है, मतलब कि फॉलिंग ओवर, मतलब वो गिर जाते हैं और उनका कलर भी कैसा हो जाता है, पेल, हल्का सा पीले कलर का ये हो जाते हैं। उनकी लीव्स भी जो है थिन हो जाती हैं और उनके जो ग्रेन होता है वो पार्शियली फिल्ड या फिर खाली ही होता है, मतलब बाहर से दिखेगा कि ग्रेन है लेकिन उसके अंदर या तो राइस बिल्कुल छोटा सा है या तो है ही नहीं है, जिस वजह से उनकी जो यील्ड है वो कम हो जाती है। तो ये सब स्टार्टिंग में देखने को मिला था कि ऐसा सब कुछ होता है। फिर आगे देखिए, जीए फर्स्ट रिकॉग्नाइज बाय, अच्छा ये भी तुम्हें याद रखने हैं कि इसको सबसे पहले रिकॉग्नाइज किसने किया था, फंगस के अंदर ही 1926 में एक साइंटिस्ट थे इकी कुरोसावा, इन्होंने सबसे पहले इस जीए को या फिर केमिकल को रिकॉग्नाइज किया था। लेकिन आइसोलो, आइसोलेट किसने किया, आइसोलेट किया है तिजीरो ये बूटा ने, और मतलब ये एक ही नाम है, और युसुकी सुमुकी ने 1930 के अंदर। अजीब से नाम है लेकिन आपको याद करने हैं कि रिकॉग्नाइज किसने किए थे फर्स्ट टाइम, इकी कुरोसावा ने 1926 के अंदर, और फर्स्ट टाइम आइसोलेट किसने किया था 1930 में, तिजीरो यबूटा एंड युसुकी सुमुकी ने इसको फर्स्ट टाइम आइसोलेट किया था, मतलब प्लांट से बाहर निकाल के उसको स्टडी किया था। अच्छा, जो फुजेरियम फ्यूजिकुराई है produce many different GA, the most abundant of which is GA three. देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्यों? क्योंकि अभी दिसंबर में जो पेपर हुआ था वहां उस पेपर में भी इस सेम स्टेटमेंट से क्वेश्चन आया हुआ है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी इस क्लास के बाद वो क्वेश्चन आपको। तो उसमें दिया क्या है कि जो फ्यूजेरियम फ्यूजिकुराई है उसके अंदर बहुत सारे जीए होते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अबंडेंट कौन सा होता है, वो जी ए थ्री होता है, लेकिन वहां ऑप्शन में दिया है जी ए वन, इस वजह से वो गलत हो गया है। होता क्या है, जी ए थ्री होता है। अब इसका मतलब क्या है, देखो जी ए थ्री वन है, टू हम पढ़ेंगे आगे, वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से, वो उनके डिस्कवरी के बिहाफ पर रखा गया है कि पहले कौन डिस्कवर हुआ है, फिर बाद में कौन डिस्कवर हुआ है, फिर उसके बाद कौन डिस्कवर हुआ, डिस्कवर हुआ है, उस अकॉर्डिंग इनका नाम रख दिया गया है, उनको नेमिंग दे दी गई है, ठीक है, ओके। आफ्टर दैट इतना सब कुछ होने के बाद अभी तक क्या था, साइंटिस्ट को लगता था कि ये जो केमिकल है केवल फंगस ही इसको रिलीज करती है और फंगस ही इसको बनाती है, लेकिन कई डिस्कवरी के बाद it was discovered that plant also contain gibberellin like substance but in lower amount than it fungus. मतलब ये पता लगा कि प्लांट भी सेम केमिकल को रिलीज करते हैं लेकिन उसमें अमाउंट काफी कम होता है अगर हम फंगस से उसको कंपेयर करें। The first plant GA to be identified was GA one. जो सबसे पहले प्लांट के अंदर, प्लांट के अंदर सबसे पहले जो जीए डिस्कवर हुआ था उसको हम क्या कहेंगे, जी ए वन कहेंगे, क्योंकि सबसे पहले डिस्कवर हुआ है तो जी ए वन आ जाएगा। In extract of runner bean seeds, ये भी आपको याद रखना है कि प्लांट के अंदर सबसे पहला जिब्रेलिन जो डिस्कवर हुआ है वो जी ए वन था, और कहां पर हुआ है, जो बीन सीड होते हैं वहां पर उसको डिस्कवर किया है, मतलब वहां से एक्सट्रैक्ट किया गया है। Now total 136 GA are identified From plants, fungus and bacteria. आपको ये भी याद रखना है, क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जिब्रेलिन कहाँ कहाँ होता है। तो फंगस में तो हमने देख ही लिया है, वहां से तो डिस्कवरी हुई है, प्लांट में भी होता है और बैक्टीरिया में भी ये केमिकल मिलता है, ये हार्मोन प्रेजेंट होता है। और यहाँ अगर तीनों से कंपेयर करें तो इन तीनों से अब तक लगभग 136 जीए डिस्कवर हो गए हैं। ठीक है, तो ये सारे ही पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको अच्छे से याद रखने हैं। आगे देखिए, हमने एक टॉपिक कवर कर लिया है डिस्कवरी का। डिस्कवरी कैसे हुई है, कहाँ हुई है, किसने की है, कब की है, ये सब पॉइंट हम डील कर चुके हैं। अब बारी है हमारे सेकंड टॉपिक की, दैट इज इंट्रोडक्शन. ठीक है, ये तो हमने देख लिया, जीए प्लांट में भी होते हैं, बैक्टीरिया में भी होते हैं और फंगस में भी होते हैं। अब हम बात करेंगे पर्टिकुलरली कि प्लांट के अंदर वो कहाँ होते हैं, कैसे होते हैं और क्या करते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, plant hormone that regulate many developmental process. ये एक ऐसा प्लांट हार्मोन है जो कि कई सारी डेवलपमेंट करवाता है प्लांट के अंदर। मेनली आपको दो याद रखनी है, stem elongation and seed germination. मतलब ये दो ऐसे हैं जिसके नाम से ये हार्मोन जाना जाता है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि फोटोट्रोपिज्म कौन करवाता है तो तुरंत ऑक्सिन का नाम आएगा। अगर मैं कहूं एपिकल डोमिनेंस कौन करवाता है तो तुरंत ऑक्सिन का नाम आएगा। ऐसे ही अगर बात आए स्टेम इलोंगेशन कौन करवाता है तो जिब्रेलिन, सीड का जर्मिनेशन कौन करवाता है, जिब्रेलिन। तो वैसे तो कई पार्ट्स में इसका रोल होता है, हम फंक्शन में डील करेंगे, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिनके लिए ये जाना जाता है वो ये दो होते हैं। ठीक है, इसके बाद largest class of plant hormone by structure. अपने स्ट्रक्चर के बिहाफ पर, मतलब इनके पास अलग अलग टाइप की कई सारी स्ट्रक्चर्स होती हैं, इसके बिहाफ पर ये सबसे लार्जेस्ट क्लास है प्लांट हार्मोन की। मतलब जितने भी हार्मोन हम पढ़ेंगे उनमें सबसे ज्यादा स्ट्रक्चर जो डाइवर्सिटी मिलती है वो जिब्रेलिन की मिलती है। ठीक है, अच्छा देखिए, जीए के अंदर क्लासेस होती हैं, मतलब जो ये हार्मोन होते हैं जीए, इनमें दो क्लासेस होती हैं, एक सी नाइनटीन एक सी ट्वेंटी। क्या मतलब है इसका? सी नाइनटीन का मतलब है कि ऐसा जीए जिसके अंदर 19 कार्बन होते हैं उनको हम सी नाइनटीन जीए बोलेंगे, और जिनके पास 20 कार्बन होते हैं उनको हम सी ट्वेंटी जीए बोलेंगे। दोनों में डिफरेंस क्या होता है? बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों में। ये है कि जिनके पास 19 कार्बन होते हैं वो जीए एक्टिव होते हैं। एक्टिव इन द सेंस कि जो भी काम हम देखते हैं प्लांट में कि जिब्रेलिन ने करवाया है या जीए ने करवाया है तो वो कैसे होंगे? वो सी नाइनटीन वाले होंगे। और जो इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं वो जी ट्वेंटी होते हैं। अब इनका काम क्या है? ये इनएक्टिव फॉर्म में है तो क्यों रखता है प्लांट इसको? ये इनएक्टिव फॉर्म में है, लेकिन इनका मतलब क्या है कि अगर देखो कोई इनएक्टिव जीए है उसमें कुछ रिएक्शन हो करके वो एक्टिव जीए बन जाता है, ठीक है, इसीलिए इनकी ज़रूरत होती है, यानी कि ये एक्ट करते हैं as a precursor to formation of the active GA, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन कौन से जीए एक्टिव हैं, तो आपको याद रखना है one, G A one, G A three, G A four and G A seven, ये चार जीए ऐसे हैं जो कि एक्टिव फॉर्म में होते हैं। बाकी चाहे कोई भी हो, जी ए ट्वेल्व हो, ट्वेंटी हो, फिफ्टी थ्री हो, वो सब कैसे हैं, वो सब इनएक्टिव फॉर्म में रखे जाएंगे। केवल चार ही ऐसे जीए हैं जो कि एक्टिव फॉर्म में होते हैं। और जो एक्टिव फॉर्म में होती हैं उनकी कुछ पहचान है, जैसे कि सबसे पहले तो देख लिया है कि उनके पास उन्नीस कार्बन होंगे, सबसे पहला तो ये है। और दूसरी बात ये है कि उनके थर्ड कार्बन पर और थर्टीन कार्बन पर OH ग्रुप प्रेजेंट होता है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं डाई हाइड्रोक्सिलेटेड होते हैं। और जो सेवेंथ कार्बन है उस पर होता है सी ओ ओ एच। तो ये काफी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है एक्टिव के लिए, ठीक है। सबसे पहले क्या है, जिसके पास उन्नीस कार्बन है वो एक्टिव जीए है, जिसके पास सी थ्री एंड थर्टीन पर ओ एच है वो एक्टिव है, और जिसके सी सेवन पर सी ओ ओ एच ग्रुप है वो भी एक्टिव है। तो ये सारी प्रॉपर्टी जिसके पास है उसे हम बोलेंगे एक्टिव जीए। कौन कौन से हैं, one, three, four and seven, okay. इससे अलग जो भी है वो आएंगे इनएक्टिव फॉर्म के अंदर। वे क्या हो सकते हैं, एंड प्रोडक्ट भी हो सकता है, प्रीकर्सर भी हो सकते हैं, या फिर एक्टिव जीए है उसमें कुछ ऐसी रिएक्शन हुई जिससे वो डीएक्टिव, डीएक्टिव हो गया तो वो भी सी ट्वेंटी के अंदर आएगा। या फिर ऐसा है कि सी ट्वेंटी है, इसमें कुछ चेंज हुआ, वो सी नाइनटीन हो गया है, तो ये इनएक्टिव है और ये एक्टिव है। तो ये एज अ प्रीकर्सर की तरह भी काम कर सकते हैं, एज अ एंड प्रोडक्ट की तरह भी काम कर सकते हैं, लेकिन जो मेन काम होता है वो ये करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्ट्रक्चर के बारे में अगर बात करें तो टेट्रासाइक्लिक होते हैं। टेट्रासाइक्लिक, अ, मतलब चार इनके अंदर रिंग्स प्रेजेंट होती हैं और डाई टार्पिनोइड एसिड्स होते हैं। ये क्या है, अब हम जब पढ़ेंगे सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स तो वहां हम पढ़ते हैं टार्पिन्स के बारे में, ठीक है। ये कुछ कंपाउंड्स होते हैं टार्पिन्स, उनमें मोनोटार्पिन आता है, डाई आता है, ट्राई आता है। तो ये जो जिब्रेलिन है ये क्या है, डाई टार्पिनोइड्स होते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन आया हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगी कि जो जीए है वो किस क्लास से बिलोंग करते हैं। उसमें दिया है मोनो है, डाई है, ट्राई है, टेट्रा है, तो वे कैसे होते हैं, डाई टार्पिनोइड्स एसिड्स होते हैं। ये इसके स्ट्रक्चर है, एक बार आप देख सकते हैं। वन टू थ्री फोर टेट्रासाइक्लिक होता है, और देखिए ओ एच ग्रुप है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, और सी ओ ओ एच ग्रुप है। तो ये कैसा है, ये एक्टिव फॉर्म है। देखो यहाँ पर ओ एच है थर्ड कार्बन पर, यहाँ पर OH है एट द सी थर्टीन पर, और ये सी सेवन पर क्या है, सी ओ ओ एच है। तो क्या आप बता सकते हैं मुझे कि ये एक्टिव होगा या इनएक्टिव होगा? ऑब्वियसली ये एक्टिव होगा, क्योंकि एक्टिव में थर्ड पर थर्टीन पर OH होता है, सेवन पर सी ओ ओ एच होता है, और कार्बन कितने होते हैं, उन्नीस होते हैं। तो ये स्ट्रक्चर मैंने आपको दिखा दी है, कॉमनली इस तरीके से जीए की स्ट्रक्चर होती है। ओके, चलिए आगे देखते हैं बायोसिंथेसिस। तो यानी हमने इस टॉपिक के बाद अपने दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। आ, इसका डिस्कवरी कैसे हुआ है, इंट्रोडक्शन क्या है। अब मेन और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है दैट इज बायोसिंथेसिस, मतलब कि ये फॉर्म कैसे होते हैं। अगर आपको याद है ऑक्सिन के बारे में, तो ऑक्सिन का प्रीकर्सर क्या होता है, ट्रिप्टोफैन होता है। हमने देखा है, हमने पढ़ा भी है और कई सारे पाथवे हमने पढ़े थे। यहाँ पर भी इसी तरीके से होता है, इसका एक प्रीकर्सर होता है, पाथवे का नाम भी है, कहाँ बनते हैं, कैसे बनते हैं, वो सब हम यहाँ देखने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं कि जीए फॉर्म कहाँ कहाँ होते हैं। जैसे हमने बात की थी कि ऑक्सिन कहाँ फॉर्म होता है, जो शूट की टिप होती है वहां, मतलब एपिकल पोर्शन पर, जो रूट की टिप होती है वहां पर भी बनते हैं। ऐसे ही इनके लिए भी कुछ स्पेसिफिक पोजीशन, लोकेशन होती है जहां पर ये फॉर्म होते हैं। जैसे कि डेवलपिंग सीड, जब एक सीड फॉर्म होता है, जैसे डबल फर्टिलाइजेशन होता है, फिर एंडोस्पर्म बनता है, जाइगोट बनता है, तो उस टाइम पर सीड की फॉर्मेशन हो रही होती है, वहां पर जीए की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहां आपको जीए मिलेगा। ठीक है, जैसे एक सीड बन जाता है, उस सीड को जर्मिनेट करवाना है, जर्मिनेट इन द सेंस कि वहां नीचे से रेडिकल निकलेगी, ऊपर से प्लूम्यूल निकलेगा, उसको बोलते हैं जर्मिनेशन। तो वहां पर भी अगर जीए होगा तो ही जर्मिनेशन हो पाएगा, अदरवाइज जर्मिनेशन बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। जैसे देखिएगा ये एक सीड है, तो इसकी फॉर्मेशन में भी जीए का रोल था। अब ये फॉर्म हो गया है, अब ये जर्मिनेट करना चाहता है, यानी कि यहाँ रेडिकल निकलेंगी, ऊपर से प्लूम्यूल निकलेगा और फिर वहां पर ये जर्मिनेट हो जाएगा। तो यहाँ अगर जीए होगा तो ही ये प्रोसेस हो पाएगी, अदरवाइज ये सीड कभी भी जर्मिनेट नहीं कर पाएगा। ठीक है, डेवलपिंग लीफ जो होती है, जो लीफ यहाँ डेवलप हो रही है, वहां पर भी आपको जीए का अमाउंट मिलेगा, वही उसकी लीफ की फॉर्मेशन में हेल्प करवाता है। साथ साथ इलोंगेशन ऑफ इंटरनोड। इंटरनोड क्या होती है, जैसे देखिए एक प्लांट है, ये नोड है, ये भी नोड है, ये भी नोड है, इनके बीच का जो स्पेस होता है इसको इंटरनोड बोलते हैं। तो इंटरनोड में भी ये प्रेजेंट होती हैं, तभी तो एक प्लांट की हाइट को ये बढ़ा पाते हैं। हाइट कैसे बढ़ती है, जब ये इंटरनोड बढ़ता है, और इंटरनोड कब बढ़ेगा, जब जीए होगा। इसी तरीके से जीए किसी भी प्लांट की लेंथ को बढ़ाता है। ठीक है, तो ये कुछ ऐसी लोकेशन है प्लांट के अंदर जहां पर जीए की फॉर्मेशन होती है, जहां पर जीए फॉर्म होता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि कैसे फॉर्म होता है। मान लेते हैं कि ये कोई जर्मिनेटिंग सीड है, तो ऑब्वियसली सीड किससे बना होगा, सेल से बना होगा, प्लांट सेल से बना होगा। तो प्लांट सेल में भी ये कैसे फॉर्म होते हैं वो भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे देखिएगा, GA synthesize in cell organelles, cell के अंदर फॉर्म होगा और तीन ऑर्गेनेलीज का रोल होता है। एक सबसे पहले प्लास्टिड, फिर कुछ प्लास्टिड में बनेगा, फिर ईआर में मूव कर जाएगा, फिर ईआर से साइटोसोल और फाइनली साइटोसोल के अंदर ही एक्टिव जीए बनते हैं। ठीक है, <clears throat> प्रिकर्सर क्या होता है? आइसोप्रीनॉइड यूनिट, जिसको आईपीपी भी बोलते हैं। ये ऐसी यूनिट है जो इसका प्रिकर्सर है। हालांकि इसका प्रिकर्सर एक और माना जाता है, क्यों माना जाता है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। फिलहाल के लिए आप याद रख सकते हैं कि जीए के जो प्रिकर्सर होता है वो आईपीपी होता है, आइसोप्रोनॉइड यूनिट बोलते हैं, जो कि पांच कार्बन से बनी होती है। पाथवे कौन सा होता है? पाथवे होता है terpenoid pathway, synthesized by oxidation of diterpene and kaurene. आगे बताऊंगी आपको कि कैसे ऑक्सीडेशन होकर के ये बनता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। प्रिकर्सर क्या है? आईपीपी है। पाथवे कौन सा है? टर्पिनोइड पाथवे होता है। और कैसे सिंथेसाइज होता है? एक एंटकोरिन बनता है, उसके ऑक्सीडेशन से जिब्रेलिन की फॉर्मेशन होती है। ओके, तो हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं कि सेल के अंदर कैसे फॉर्म होता है। तो प्लास्टिड को बोलते हैं फर्स्ट स्टेज, फिर ईआर को सेकंड और साइटोसोल को थर्ड। तो पहले देखेंगे अबाउट द फर्स्ट स्टेज। सबसे पहले प्लास्टिड में स्टार्ट होती हैं चीजें, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर फर्स्ट स्टेज कहाँ होती है? प्लास्टिड में। आपको उनका सीक्वेंस भी याद रखना है, plastid then ER then cytosol. अब देखिए यहाँ होता क्या है, अभी हम पढ़ के आए हैं आईपीपी क्या है। IPP is the precursor unit for the formation of gibberellin. Precursor क्या है? जो सबसे पहले जो इस्तेमाल किया जाता है उसको हम प्रिकर्सर बोलते हैं। तो आईपीपी है यहाँ पर, देखिए ये आईपीपी कैसे आया है, या तो ये जो प्लास्टिड है इसी के अंदर पायरुवेट होगा और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट होगा, उसमें रिएक्शन की वजह से भी आईपीपी बनता है अगर प्लास्टिड के अंदर ही बनाना है, या फिर साइटोसोल वाला जो पार्ट होता है वहां पर एक पाथवे चलता है जिसको बोलते हैं मेवालोनिक एसिड पाथवे। इस पाथवे से भी हमें आईपीपी मिलता है। तो इस पाथवे के कारण जो आईपीपी बना है वो भी अंदर एंटर कर सकता है और इसी के अंदर जो आईपीपी बना है वो भी इस पाथवे में एंटर हो सकता है। तो आईपीपी इस तरीके से आता है। इसके बाद ये आईपीपी क्या करता है, ये आईपीपी बनाता है जीजीपीपी। ये क्या है? जिरेनाइल जिरेनाइल पायरोफॉस्फेट ये बनता है। उसके बाद फिर यहाँ दो एंजाइम आते हैं, सीपीएस एंड केएस, ये दो एंजाइम आते हैं। इन दोनों की एंजाइम की प्रेजेंस से बनता है एंटकोरिन।
से बनता है एंटकोरिन। एंटकोरिन फिर जाएगा ईआर में, यानी प्लास्टिड के अंदर इतना ही काम होता है। प्लास्टिड में क्या होता है, आईपीपी से एंटकोरिन की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इन एंजाइम्स के बारे में भी पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन आया शायद 2022 के अंदर आया हुआ है कि इन एंजाइम्स के बारे में ही पूछा है, ठीक है। तो यहाँ आपको इनको भी पढ़ना है। तो सबसे पहले आईपीपी का मतलब क्या है, आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट। पायरोफॉस्फेट का मतलब होता है दो फॉस्फेट, यानी आप इसको आइसोपेंटेनाइल डाइफॉस्फेट भी बोल सकते हैं और आइसोपेंटेनाइल पायरोफॉस्फेट भी बोल सकते हैं, जो कि पांच कार्बन का होता है, इसमें पांच कार्बन होते हैं, ठीक है। फिर आईपीपी से क्या बनता है, जीजीपीपी बनता है, जेरेनाइल जेरेनाइल पायरोफॉस्फेट। अगेन आप इसको जेरेनाइल जेरेनाइल डाइफॉस्फेट भी बोल सकते हैं, और ये 20 कार्बन का होता है। ये कैसे बना है, ये जो पांच कार्बन का आईपीपी है ये तीन बार और ऐड होता है, एक पांच, फिर पांच दस, फिर पांच पंद्रह, फिर पांच बीस, इस तरीके से ये बनाता है जीजीपीपी। फिर जीजीपीपी जो होता है उसमें दो एंजाइम एक्ट करते हैं। सबसे पहले सीपीएस, इसका फुल फॉर्म क्या है, एंट कोपेलाइल डाइफॉस्फेट सिंथेज। उससे फिर जो बनता है उस पर काम करता है केएस। केएस का फुल फॉर्म है एंटकोरिन सिंथेज। इसको अदरवाइज बिल्कुल भी मत लेना कि मैं ऐसे पढ़ा रही हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। इनके बारे में तो पूछ लिया गया है कि कितने एंजाइम जी जीजीपीपी को कन्वर्ट करते हैं एंटकोरिन में। हो सकता है अगली बार इनका नाम भी पूछ लिया जाए तो आपको ये पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। जीपीएस क्या है, एंट कोपेलाइल डाइफॉस्फेट सिंथेज। फिर उससे जो बनता है उस पर काम करता है KS, that is ent kaurene synthase, और फिर बनता है एंटकोरिन, ठीक है। यहां पर ये जो एमवीए है इसका मतलब क्या है, एमवीए का मतलब होता है मेवेलोनिक पाथवे। इसमें क्या होता है, एसिटाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट होता है मेवेलोनिक एसिड में, और फिर ये कन्वर्ट होता है आईपीपी में, और ये आईपीपी कन्वर्ट फिर जाता है प्लास्टिड के अंदर, ये बनाता है जीजीपीपी। फिर यहाँ दो एंजाइम काम करते हैं, वो बनाते हैं ent kaurene. So this is the first stage of GA synthesis जो कि प्लास्टिड में होती है। अब ये जो बना है एंटकोरिन ये जाता है ईआर के अंदर। कैसे, देखो यहाँ पर सेकेंड स्टेज क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी ईआर के अंदर होता है। कैसे होता है देखिएगा, जो एंटकोरिन बना है प्लास्टिड में ऑक्सीडाइज सिक्वेंशियली, मतलब उसका कई बार ऑक्सीडेशन होता है by enzyme associated with ER. कौन एंजाइम करते हैं इसका ऑक्सीडेशन, वो एंजाइम जो ईआर से एसोसिएट है, ठीक है। दो होते हैं KO that is called ent kaurene oxidase और KAO ent kaurenoic acid oxidase, ठीक है। ये दो एंजाइम मिलकर के एंटकोरिन का ऑक्सीडेशन करते हैं। और ये एंजाइम किससे एसोसिएट है? ई आर से एसोसिएट है। आप देखिए यहाँ पर ये एंटकोरिन कहाँ से आया है? ये एंटकोरिन आया है प्लास्टिड से, जो किससे बना है? जीजीपीपी से बना है। तो एंटकोरिन बना है तो फिर यहाँ के ओ काम करता है, फिर इसके बाद के ए ओ काम करता है और फाइनली बनता है जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड। ठीक है, क्या बनता है? जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड बनता है। फिर ये कन्वर्ट होता है जी ए ट्वेल्व में। ये तो क्या था? जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड, फिर ये कन्वर्ट होता है जी ए ट्वेल्व में। अब ये जो जी ए ट्वेल्व होता है ये क्या है? ये फर्स्ट जिब्रेलिन है जो कि प्लांट में बना है। देखो अभी तक हमने फर्स्ट स्टेज पढ़ ली है, सेकंड का भी आधा कर लिया है, कोई जिब्रेलिन फॉर्म नहीं हुआ था। ये फर्स्ट जीए है जो कि प्लांट के अंदर फॉर्म होता है, दैट इज जी ए ट्वेल्व। हो सकता है यहां से क्वेश्चन आ जाए। तो जी ए ट्वेल्व क्या है? First gibberellin formed in all plants. सभी प्लांट्स में सबसे पहले जो जीए फॉर्म होता है उसे जी ए ट्वेल्व बोलते हैं। अब ये जो जी ए ट्वेल्व होता है उसके पास दो तरीके होते हैं, या तो वो एज इट इज साइटोसोल में चला जाए आगे के जीए को बनाने के लिए, या तो वो पहले कन्वर्ट हो जाए जी ए फिफ्टी थ्री में और फिर जी ए फिफ्टी थ्री साइटोसोल में जाता है। मतलब अल्टीमेटली इसको साइटोसोल में जाना ही पड़ेगा। अब इसके पास दो तरीके होते हैं, या तो वो डायरेक्ट जैसा है ऐसा ही चला जाए, जैसे यहाँ पर हमने देखा है जी ए ट्वेल्व था, जी ए ट्वेल्व ही कहाँ चला गया है साइटोसोल में। या फिर एक और तरीका ये हो सकता है कि यहाँ पर एक एंजाइम आता है जिसका नाम है जी ए थर्टीन ऑक्सीडेज, जो क्या करता है, हाइड्रोक्सिलेशन कर देता है सी थर्टीन पर। ये एंजाइम आकर के क्या करता है, जी ए ट्वेल्व का जो थर्टीन कार्बन है उस पर क्या कर देता है, ओ एच को ऐड कर देता है। ठीक है, तो उस एंजाइम को बोलते हैं जी ए थर्टीन ऑक्सीडेज, जिसने क्या किया है, हाइड्रोक्सिलेशन कर दिया है एट सी थर्टीन पर, जिससे ये कन्वर्ट हो जाता है जी ए फिफ्टी थ्री में। अब ये जी ए फिफ्टी थ्री मूव करता है साइटोसोल में। आई होप यहाँ तक चीजें समझ आ गई हैं। एक बार डायग्राम की हेल्प से भी देख लेते हैं। देखिए हमने देखा था कि प्लास्टिड में एंटकोरिन बन गया था। अब ये एंटकोरिन दो एंजाइम से होकर के जाता है, that is K O and K A O. फिर ये मूव कर जाता है यहाँ ई आर में। ये क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। फिर यहाँ ये कन्वर्ट होता है जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड में। आप देख सकते हैं यहाँ पर सी एच ओ लगा है जो कि एल्डिहाइड ग्रुप है, तो इसे क्या बोलेंगे, जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड। फिर इसमें रिएक्शन होकर के ये जो एल्डिहाइड ग्रुप है ये कन्वर्ट हो गया है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप में, यानी कि सी ओ ओ एच में। तो अब ये बन गया है जी ए ट्वेल्व। ठीक है, जब तक ये ग्रुप है तब तक ये एल्डिहाइड है, जब ये कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ ओ एच में, और कब होता है, जब ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन होकर के ये जो जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड है ये कन्वर्ट हो गया जी ए ट्वेल्व में। ठीक है, अब ये जो जी ए ट्वेल्व है ये डायरेक्ट ई आर से साइटोसोल में भी आ सकता है, डायरेक्ट देखो आ गया है, या फिर ये जी ए ट्वेल्व कन्वर्ट हो सकता है जी ए फिफ्टी थ्री में with the help of G A, G A thirteen oxidase, और 53 बन गया है। अब ये साइटोसोल में आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ हमने देख लिया है डायरेक्ट भी आ सकता है और जी ए फिफ्टी थ्री में कन्वर्ट होने के बाद भी आ सकता है। तो ये है second stage that is occur in the endoplasmic reticulum. अब देखिए क्या होगा आगे। अब यहाँ थर्ड स्टेज आती है साइटोसोल के अंदर। इसमें क्या होता है, हमने देखा है ई आर से दो चीजें बाहर आई हैं, एक जी ए ट्वेल्व आया है और एक जी ए फिफ्टी थ्री आया है। तो ये जी ए ट्वेल्व आया है और ये जी ए फिफ्टी थ्री आया है। जब जी ए ट्वेल्व आता है तो वहां पर एक एंजाइम आकर के ऑक्सीडेशन करता है जिसका नाम है जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज, ठीक है। और इस पाथवे का नाम क्या है, जब जी ए ट्वेल्व कन्वर्ट होता है जी ए नाइन में with the help of G A twenty oxidase, इस पाथवे को हम बोलते हैं नॉन थर्टीन हाइड्रोक्सिलेशन पाथवे, ठीक है। और ये कन्वर्ट हो जाता है जी ए नाइन में। ये जो जी ए फिफ्टी थ्री आया है इसमें भी कई सारे ऑक्सीडेशन चलते हैं, इस पाथवे का नाम है थर्टीन हाइड्रोक्सिलेशन पाथवे, ठीक है। अब कुछ प्लांट में ये पाथवे मिलता है, कुछ प्लांट में ये मिलता है। अराबिडोप्सिस जो होता है उसमें मोस्टली ये वाला पाथवे देखा गया है, बाकी जो प्लांट है उनमें ये पाथवे चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कन्वर्ट हो जाएगा जी ए ट्वेंटी में। अब जी ए नाइन और जी ए ट्वेंटी दोनों ही क्या है, इनएक्टिव जी ए है। हमने पढ़ा है ना जी ए वन, थ्री, फोर और सेवन, केवल ये चार ही ऐसे हैं जो कि एक्टिव होते हैं, बाकी सबको हम क्या कहेंगे, इनएक्टिव। तो देखो यहाँ ट्वेंटी और नाइन क्या है, ये दोनों इनएक्टिव है। अब ये इनएक्टिव है, इनमें कुछ रिएक्शन होती है, जैसे कि यहाँ पर एक एंजाइम आता है जी ए थ्री ऑक्सीडेज, जो क्या करता है, थ्री बीटा हाइड्रोक्सिलेशन करता है, मतलब एडिशन ऑफ ओ एच कर देता है एट द थर्ड कार्बन। तो जिस वजह से क्या होता है, जी ए नाइन और जी ए ट्वेंटी ये कन्वर्ट हो जाते हैं। आपको याद रखना है कौन किस में कन्वर्ट हुआ है। जी ए नाइन कन्वर्ट होता है जी ए फोर में और जी ए ट्वेंटी कन्वर्ट होता है जी ए वन में। तो यहाँ पर दोनों ही, यहाँ पर भी जो एंजाइम आया है उसका नाम भी क्या है, जी ए थ्री ऑक्सीडेज है, और यहाँ पर भी जिस एंजाइम ने काम किया है उसका नाम क्या है, जी ए थ्री ऑक्सीडेज ही है। तो यहाँ ये दोनों एंजाइम क्या करते हैं, काम करते हैं और जी ए नाइन को कन्वर्ट कर देते हैं जी ए फोर में और जी ए ट्वेंटी को कन्वर्ट कर देते हैं जी ए वन में। दोनों ही क्या है, बायो एक्टिव जी ए हैं। अब बायो एक्टिव जी ए भी जब तक काम करते हैं करते हैं, जब इसकी जरूरत नहीं होती है तो फिर यहाँ एक एंजाइम आता है जिसका नाम है जी ए टू ऑक्सीडेज, जो क्या करता है, सेकेंड कार्बन पर आकर के हाइड्रोक्सिलेशन कर देता है और जी ए फोर कन्वर्ट हो जाता है जी ए थर्टी फोर में और जी ए वन कन्वर्ट हो जाता है जी ए एट में। अगेन ये भी क्या है, इनएक्टिव जी ए है, ठीक है। तो देखो ये रोल होता है इनएक्टिव का कि अगर जी ए बनाने हैं तो किससे बनेंगे, इनएक्टिव वाले से बनेंगे। अगर जी ए को इनएक्टिव करना है तो वो इनएक्टिव जी ए बनेंगे ही, ठीक है। तो ये है third stage that is occur in the cytosol. एक बार डायग्राम की हेल्प से देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने देखा था कि ई आर से जी ए ट्वेल्व डायरेक्ट भी आ सकता है और G A twelve with the help of G A thirteen oxidase convert होगा जी ए फिफ्टी थ्री में और ये बाहर आ सकता है। जब जी ए ट्वेल्व बाहर आ, आता है तो वहां पर एक पाथवे चलता है जिसका नाम है नॉन थर्टीन हाइड्रोक्सिलेशन पाथवे, और अगर जी ए फिफ्टी थ्री आया है तो यहाँ भी एक पाथवे चलता है जिसका नाम है थर्टीन हाइड्रोक्सिलेशन पाथवे। यहाँ पर एंजाइम काम करता है जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज और ये जी ए ट्वेल्व को कन्वर्ट कर देता है नाइन में। फिर नाइन जो जी ए नाइन है उस पर काम करता है आकर के जी ए थ्री ऑक्सीडेज जो उसको कन्वर्ट कर देता है जी ए फोर में जो कि एक्टिव होता है। और फिर यहाँ पर ये जो बना है जी ए ट्वेंटी इस पर भी काम करता है आकर के जी ए थ्री ऑक्सीडेज और वो उसको कन्वर्ट कर देता है जी ए वन में। ये दोनों ही क्या है, बायो एक्टिव जी ए है। जब इनका काम नहीं है प्लांट के अंदर तो फिर एक एंजाइम आता है जिसका नाम है जी ए टू ऑक्सीडेज, वो आकर के जी ए फोर को कन्वर्ट कर देता है जी ए थर्टी फोर में जो कि इनएक्टिव है, और जी ए वन को कन्वर्ट कर देता है जी ए एट में। अगेन ये भी क्या है, इनएक्टिव फॉर्म है। तो इस, इस तरीके से जी ए फॉर्म होता है इन द प्लांट. एक बार समरी देख लेते हैं। स्टेज वन के अंदर क्या हुआ है, प्रोडक्शन हुआ है टर्पिनोइड प्रिकर्सर यानी I P P and ent-kaurene in the plastid, ठीक है। एक बार देखो आईपीपी था, आईपीपी से जीजीपीपी है, उसके बाद फिर एंटकोरिन है, <clears throat> ये बन गया है कहाँ, प्लास्टिड में यानी फर्स्ट स्टेज में। फिर ये जो एंटकोरिन होता है ये मूव करता है ई आर के अंदर, वहां पर इसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है ई आर में, और ये क्या फॉर्म करता है, जी ए ट्वेल्व और जी ए फिफ्टी थ्री फॉर्म होते हैं इन ई आर। इसके बाद फिर इस जी ए ट्वेल्व से और जी ए फिफ्टी थ्री से साइटोसोल के अंदर जो बाकी के जिब्रेलिन है वो फॉर्म होते हैं। तो थर्ड स्टेज में क्या होता है, formation of all other gibberellin from G A twelve and G A fifty three in cytosol. तो this is the biosynthesis of gibberellin. आगे देखते हैं, the primary precursor for the formation of G A is acetyl coenzyme A. अभी हम पढ़ के आए हैं कि जी ए का जो प्रिकर्सर है वो कौन है, आईपीपी है। लेकिन प्राइमरी की बात करें कि आईपीपी भी कहां से आया है, तो इस हिसाब से जीए का प्रिकर्सर एसिटाइल कोएंजाइम ए होता है। देखो कैसे, सबसे पहले एसिटाइल कोएंजाइम ए है, ये बनाता है मेवेलोनिक एसिड, फिर ये बनाता है आइसोपेंटेनाइल डाइफॉस्फेट यानी आईपीपी। फिर आईपीपी से क्या बनता है? जेरेनाइल फॉस्फेट जो कि 10 कार्बन का होता है, उससे बनता है जेरेनाइल जेरेनाइल पायरोफॉस्फेट जो कि 20 कार्बन का होता है। इससे बनता है एंटकोरिन, एंटकोरिन से बनता है जी ए ट्वेल्व और इससे फिर बाकी के जी ए बनते हैं। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो acetyl coenzyme A is the primary precursor of the GA. और अगर बात करें कि प्लास्टिड के अंदर कहाँ से स्टार्ट हुई हैं चीजें, तो वो आईपीपी से स्टार्ट हुई हैं। आई होप आप ये बातें समझ गए हैं कि अगर प्राइमरी की बात करें तो एसिटाइल कोएंजाइम ए है, और अगर बात करें कि प्लास्टिड में चीजें स्टार्ट हुई हैं तो प्लास्टिड में किससे हुई हैं, वो आईपीपी से हुई है। ठीक है, ओके। अब देखिए आगे यहाँ बात करेंगे इनहिबिटर्स की, मतलब कुछ ऐसे इनहिबिटर्स होते हैं जो कि जीए की सिंथेसिस को रोक देते हैं। ठीक है, इनके बारे में भी पढ़ना जरूरी है, कई सारे नाम हैं जो हमें यहाँ पर देखने होते हैं। ठीक है, देखिएगा अलग अलग स्टेज हमने पढ़ी है, अलग अलग इनहिबिटर्स होते हैं। बात करें प्लास्टिड की, तो प्लास्टिड क्या है? फर्स्ट स्टेज है। वहां पर कौन इनहिबिट करता है? ए एम ओ सिक्सटीन एटीन एक इनहिबिटर है। दूसरा है साइकोसेल, जिसको सी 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 भी बोलते हैं, ट्रिपल सी, और फोस्फोन, फोस्फोन डी। ये तीन ऐसे केमिकल हैं, ऐसे सब्सटेंस हैं जो कि प्लास्टिड के अंदर जो होता है, जिससे कि जी जी पी पी से क्या बनता है, एंटकोरिन बनता है, वहां पर ये चीजों को इनहिबिट कर देते हैं, मतलब पहले ही आकर के उसकी सिंथेसिस को रोक देते हैं। अब अगर बात आ गई है ई आर के अंदर, मतलब एंटकोरिन बन गया है और वो ई आर में आ गया है, तो वहां पर भी कुछ इनहिबिटर ऐसे होते हैं जो उस स्टेज पर भी आकर के उसकी सिंथेसिस को रोक सकते हैं। वो कौन है? पेक्लोब्यूटाराजोल। ये एक सब्सटेंस है जो कि कब इनहिबिट करता है? जब जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड बनता है उससे पहले ही ये आकर के इनहिबिट कर देता है। देखो एक बार देख लेते हैं कहां पर ये इनहिबिट करेगा, जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड से पहले ही। यहां पर देखिए ये बना है जी ए ट्वेल्व एल्डिहाइड, तो जब ये अंदर आता है एंटकोरिन और जब यहाँ कन्वर्ट हो रहा था, होता कन्वर्ट हो रहा होता है, वहीं पर आकर के ये जो पेक्लो ब्यूट्राजोल है ये आकर के इनहिबिट कर देता है, मतलब इसको ही नहीं बनने देता है। ये नहीं बनेगा तो आगे ये भी कोई नहीं बनेंगे। ठीक है, तो ये भी आपको नाम याद रखना है। आगे देख लेते हैं, अगर चीजें साइटोसोल में आ गई हैं वहां पर भी रोका जा सकता है। कौन रोकता है? प्रोहेक्सा, प्रोहेक्साडायोन, जिसको हम बी एक्स वन वन टू भी बोलते हैं, इसका दूसरा नाम है। ये क्या करता है? जी ए थ्री ऑक्सीडेज को आकर के इनहिबिट कर देता है। कहां पर देखा है हमने? जी ए ट्वेंटी को कन्वर्ट करते हैं जी ए वन में। कौन? जी ए थ्री ऑक्सीडेज। ये केमिकल आकर के इसी हार्मोन को इनहिबिट कर देता है, जिस वजह से जी ए ट्वेंटी जी ए वन नहीं बना पाता है। ठीक है, तो ये इनहिबिटर्स हैं जो जिनको आपको याद रखना है।
देखिए आगे देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपको पता होने चाहिए अबाउट द सिंथेसिस। देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, वैसे ये इंटरेस्टिंग भी है। एक्टिव जीए क्या है एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। एक्टिव जीए वो हैं जिनके पास 19 कार्बन है, जिनके थर्ड और थर्टींथ कार्बन पर OH है, जिनके सेवेंथ कार्बन पर COOH होता है, उन्हें हम क्या बोलते हैं? एक्टिव जीए बोलते हैं। कौन कौन से होते हैं? 1, 3, 4 एंड 7, ये चार ऐसे हैं जो कि एक्टिव जीए हैं। अब अगर ये एक्टिव है तो क्या होगा, इनके पास 19 कार्बन होंगे, थर्ड 13 पर OH होगा और सेवेंथ कार्बन पर COOH होगा। ठीक है, देखिए लिखा भी है GA 1 3 4 7, ये क्या है? एक्टिव जीए है। इनके पास 19 कार्बन होते हैं, थ-, 3 पर और थर्टीन, थ्री पर और 13 पर OH होता है और सेवेंथ पर COOH होता है। अब एक्टिव जीए बनते कैसे हैं? यहाँ पर दो एंजाइम मेन रोल प्ले करते हैं एक्टिव जीए को बनाने के लिए। एक्टिव जीए कहाँ से बनते हैं? इनएक्टिव जीए से बनते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पर GA थ्री ऑक्सीडेज और GA ट्वेंटी ऑक्सीडेज, ये दो ऐसे एंजाइम हैं जो कि इनएक्टिव जीए को एक्टिव जीए में कन्वर्ट कर देते हैं। कैसे करते हैं, पहले देखते हैं अबाउट द GA थर्टीन ऑक्सीडेज। ये क्या करता है, मानो आपके पास कोई इनएक्टिव जीए है, एग्जांपल ले लेते हैं जी ट्वेंटी, ये क्या है? इनएक्टिव जीए है। तो अगर यहाँ पर GA थ्री ऑक्सीडेज आ जाता है तो वो क्या करता है, इसके थर्ड कार्बन पर आकर के OH को ऐड कर देता है। ठीक है, अभी हमने देखा है कि थर्ड कार्बन पर अगर OH होता है तो वो क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। तो ये एंजाइम क्या करता है, GA थ्री ऑक्सीडेज, ये, अ, इस GA ट्वेंटी के थर्ड कार्बन पर आकर के OH ऐड कर देता है। बाकी चीजें इसके पास होती हैं, 13 पर OH होता है और सेवेंथ पर COH भी होता है, लेकिन इसके थर्ड पर OH नहीं होता। ये एंजाइम आएगा और आकर के इसके थर्ड कार्बन पर OH ऐड कर देगा, तो ये फिर बन जाता है GA वन, जो कि एक्टिव फॉर्म है। ठीक है, और देखिए यहां पर बात ली है जीए की, कोई भी जीए है जिसके पास बाकी ये चीजें तो सारी हैं, 3 पर 13 पर OH भी है और सेवेंथ पर COH भी है, लेकिन उसके पास कार्बन 20 हो गए हैं, लेकिन कार्बन होने कितने चाहिए, 19। तो फिर वहां एंजाइम आता है GA ट्वेंटी ऑक्सीडेज। अब देखो जीए है जिसके पास 20 कार्बन है तो ये इनएक्टिव हो जाएगा। यहाँ पर GA ट्वेंटी ऑक्सीडेज आकर के कर देता है डीकार्बोक्सिलेशन, यानी रिमूवल ऑफ CO2। तो जब CO2 निकलता है तो वहां से एक कार्बन निकल गया है, 20 कार्बन थे, एक कार्बन निकल गया तो 19 बचे हैं, तो ये एक्टिव हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि ये दोनों एंजाइम GA थ्री ऑक्सीडेज और GA ट्वेंटी ऑक्सीडेज ये क्या करते हैं, इनएक्टिव जीए को कन्वर्ट कर देते हैं एक्टिव जीए में। ठीक है, अब देखिए हमने पढ़ा है जीए करता क्या है, जीए प्लांट की हाइट को बढ़ाता है। और जीए बनता कैसे है, मतलब कौन सा जीए होगा, एक्टिव जीए ही इसको बढ़ा पाएगा। एक्टिव जीए बनता कैसे है, <clears throat> with the help of GA three oxidase and with the help of GA twenty oxidase. अब मानो कि प्लांट के अंदर इन दोनों एंजाइम में किसी भी कारण से म्यूटेशन हो गया है, वो भी कैसा mutation, loss of function mutation हो गया है। तो क्या होगा, अगर ये अपना काम नहीं कर पाएंगे तो एक्टिव जीए नहीं बनेंगे, एक्टिव जीए नहीं बनेंगे तो प्लांट की लेंथ नहीं बढ़ पाएगी, लेंथ नहीं बढ़ेगी तो वो नीचे छोटे रह जाएंगे, इसको बोलते हैं ड्वार्फिज्म। ठीक है, तो देखो लिखा भी है loss of function mutation in GA three oxidase and GA twenty oxidase cause dwarfism. ठीक है, इसकी वजह से क्या हो जाता है, ड्वार्फिज्म हो जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक आपको याद रखना है। जैसे हमने पढ़ा है जीए थ्री ऑक्सीडेज क्या करता है, इनएक्टिव को एक्टिव करता है, ऐसे ही जो जीए टू ऑक्सीडेज होता है ये क्या करता है, एक्टिव को इनएक्टिव कर देता है। ठीक है, मानो मेरे पास जीए वन है और इसका काम नहीं है प्लांट में, प्लांट चाहता है कि ये इनएक्टिव हो जाए, तो वहां पर कौन सा एंजाइम आएगा, वहां आएगा जीए टू ऑक्सीडेज और वो आकर के इसको इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। ठीक है, ओके, तो आई होप ये बातें आपको समझ आ गई होंगी। अब यहाँ कुछ और पॉइंट है, एलील्स होते हैं। देखो प्लांट है या फिर एनिमल है, हमारे अंदर जो भी चीजें फॉर्म होती हैं, इधर कोई हार्मोन फॉर्म है, फॉर्मेशन है, कोई प्रोटीन फॉर्म होता है, कोई एंजाइम फॉर्म होता है, हर किसी के लिए हमारे सेल में जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर जो डीएनए होता है, डीएनए में जो जीन होते हैं, जीन में जो एलील होते हैं, बेसिकली वो क्या कर रहे होते हैं, इन प्रोटीन को, एंजाइम को, हार्मोन्स को बना रहे होते हैं। तो अगेन ऐसे ही प्लांट के अंदर भी कुछ एलील्स होते हैं, मतलब जीन के कुछ एलील्स होते हैं जो जीए की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। तो अब यहाँ आपको बताया गया है कि पी प्लांट के अंदर मोस्टली कहाँ देखा गया है, पी प्लांट के अंदर ये देखा गया है कि जीए के लिए तीन एलील होते हैं। कौन कौन से हैं, एक है कैपिटल एल ई जो कि वाइल्ड टाइप होता है, एक होता है small L E one, small L E two जो कि म्यूटेंट फॉर्म है। यानी अगर प्लांट में ये वाला एलील होगा तो उसकी लेंथ काफी अच्छी जाएगी क्योंकि यहाँ पर जीए फॉर्म होगा। लेकिन अगर एल ई है वन और एल ई टू है, ये दोनों ही कैसे म्यूटेंट टाइप है, मतलब किसी प्लांट में अगर इस जीन के लिए, जीए के जीन के लिए ये दोनों एलील प्रेजेंट है तो वहां पर उसकी लेंथ नहीं बढ़ पाएगी क्योंकि ये प्रोटीन ही नहीं बना पाएंगे, जीए बना ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो देखो GA in pea plant possess three different allele, capital L E जो कि वाइल्ड टाइप होता है, small L E one, small L E two जो म्यूटेंट टाइप होते हैं। अब देखो इसमें ग्राफ की हेल्प से बताया गया है, इस ग्राफ में यहाँ दिया गया है जी ए वन का अमाउंट और यहाँ दिया गया है लेंथ ऑफ इंटरनोड, यानी कि प्लांट की लेंथ बेसिकली।
तो अगर प्लांट में एल ई टू प्रेजेंट है तो उसकी लेंथ केवल इतनी ही बढ़ पाती है, मतलब यहाँ तक लगाओ कि बस वो इतना ही बढ़ पाता है, इसको थोड़ा, वो केवल इतना ही ग्रो कर पाता है हाइट में, ठीक है। और अगर, अ, किसी प्लांट के अंदर स्मॉल एल ई वन है तो उसकी हाइट थोड़ी सी बढ़ जाती है, मतलब इससे ज़्यादा हो जाती है, इतनी लगा सकते हैं यहाँ तक। और अगर किसी प्लांट में कैपिटल एल ई है तो उसकी हाइट सबसे ज़्यादा बढ़ती है, क्योंकि ये कैसा है, ये वाइल्ड टाइप है, तो ये वाइल्ड है यानी हाइट पूरी जाएगी। और अगर, अ, वन है और टू है, इन दोनों में भी जो टू वाला होता है वो सबसे कम जीए बनाता है, सबसे कम, जिस वजह से उसकी लेंथ बिल्कुल ही छोटी रह जाती है, ठीक है। देखो आप यहाँ देख सकते हैं एल ई टू क्या है, मोर इंटेंस ड्वार्फिंग एलील है as compare to L E one. मतलब क्वेश्चन अगर आए कि एल ई वन है और एल ई टू है तो आपको देखना है कि जहां एल ई वन है वहां थोड़ी बहुत हाइट बढ़ भी सकती है, लेकिन जहां एल ई टू एलील है वहां हाइट बिल्कुल ही छोटी रह जाएगी प्लांट की, ठीक है। और जहां पर कैपिटल एल ई होता है वो तो वाइल्ड टाइप है, वहां प्लांट की जो लेंथ जितनी भी जानी है उतनी ही हो जाएगी आराम से, क्योंकि वहां जीए की फॉर्मेशन फुली हो रही है, ठीक है। तो ये बातें भी आपको याद रखनी है। आगे देखिए, अभी हम पढ़ के आए थे अबाउट द ऑक्सिन, अगर आपको याद हो तो यहाँ पर ऑक्सिन जो होता है वो जीए का फ्रेंड होता है, मतलब कि ऑक्सिन बन गया है, अब वो चाहता है कि प्लांट में मेरा दोस्त भी बन जाए, यानी जीए बन जाए, ठीक है। तो इस तरीके से लिखा है कि पी प्लांट के अंदर जो ऑक्सिन होता है वो जीए वन के कंटेंट को, अ, रखता है, मेंटेन करता है, यानी जहां ऑक्सिन है वो जीए के कंटेंट को भी मेंटेन रखेगा, मतलब उसका एंटागोनिस्टिक नहीं है बल्कि उसकी हेल्प करता है उसकी फॉर्मेशन में। कैसे करता है ये एक बार देख लेते हैं। देखो यहाँ एक ग्राफ की हेल्प से बताया हुआ है, यहाँ बताया है जीए का लेवल और यहाँ आपको कुछ कंडीशन दी गई है। इंटैक्ट का मतलब क्या है कि जैसे मानिए आपके पास जो है ये कोई प्लांट है इस तरीके से, ये कोई प्लांट है और ये इसकी कैप होती है, मतलब ये अब एपिकल पार्ट होता है। तो अगर आपने इसके इस प्लांट को या फिर सीडलिंग को किसी भी तरीके से हार्म नहीं किया है, इसका जो एपिकल वाला पार्ट है उसको हार्म नहीं किया है, तो हम देखते हैं कि इस प्लांट में जो जीए का लेवल है वो काफ़ी अच्छा है, वो इतना है, देखो यहाँ तक। किस प्लांट में है ये जो इंटैक्ट है। लेकिन ऐसा प्लांट जिसको हमने डीकैपिटेट कर दिया है, इसका मतलब होता है कि उसका जो एपिकल पार्ट है वो हमने कट कर दिया है। तो आपको पता होगा कि जो ऑक्सिन है वो मोस्टली एपिकल पार्ट पे बनता है। अब अगर आपने एपिकल पार्ट को हटा दिया है, कट कर दिया है, यानी वहां से ऑक्सिन भी रिमूव हो गया है। अब अगर वहां ऑक्सिन नहीं है तो वो जीए की सिंथेसिस में भी हेल्प नहीं कर पाएगा, इसीलिए जीए का जो अमाउंट है देखो कितना कम हो गया है।
बस यहाँ तक जीए बन पाया है अगर उसमें ऑक्सिन नहीं है, हमने डीकैपिटेट कर दिया है। अब देखो ये प्लांट है, उसको भी हमने डीकैपिटेट किया है, मतलब वहां से भी हमने ऑक्सिन को हटा दिया है, लेकिन बाहर से हमने उसमें ऑक्सिन डाल दिया है, आई ए हमने वहां डाल दिया है। इस वजह से देखा गया है कि प्लांट के अंदर जो जीए का लेवल है वो सबसे ज्यादा मिला है, यहाँ पर, यहाँ तक मिला है। ठीक है, आई होप यहाँ इस एक्सपेरिमेंट के आपसे आप समझ गए होंगे कि ऑक्सिन जीए वन के कंटेंट को मेंटेन करता है, बनाता है। देखो अगर यहाँ कंप्लीट सीडलिंग है तो इतना फॉर्म हुआ है, अगर हमने ऑक्सिन को हटा दिया है तो इतना फॉर्म हुआ है, और थर्ड में हमने ऑक्सिन को हटा दिया है लेकिन बाहर से दिया है एक्स्ट्रा, तो वहां जीए का अमाउंट हमें ज्यादा दिखाई दिया है। ठीक है, ओके, आगे देखिए, जो आई ए होता है is require for G A one biosynthesis and also inhibit the G A one breakdown. मतलब उसकी सिंथेसिस तो करवाता ही है, लेकिन जब एक बार वो फॉर्म हो जाता है उसके बाद भी उसको इनएक्टिव फॉर्म में नहीं जाने देता। ठीक है, मतलब बनवाया भी है साथ साथ उसको इनएक्टिव भी नहीं होने देता है। देखो यहाँ पर करता क्या है ऑक्सिन, ऑक्सिन करता क्या है, जो जी ए थ्री ऑक्सीडेज अभी हम पढ़ के आए हैं, जी ए थ्री ऑक्सीडेज क्या है, इनएक्टिव को एक्टिव करता है। तो यहाँ पर ऑक्सिन आकर के इस हार्मोन को एक्टिव कर देता है जो आगे जाकर के जीए बनाएगा। और जो जी ए टू ऑक्सीडेज होता है, इसके बारे में भी हम पढ़ के आए हैं, जी ए टू ऑक्सीडेज एक ऐसा एंजाइम है जो एक्टिव जीए को इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन ऑक्सिन को क्या करना है, उसकी सिंथेसिस भी करवानी है और उसके ब्रेकडाउन को भी रोकना है, तो आकर के वो जी ए टू ऑक्सीडेज को रोक देता है। कैसे रोकता है देखिए, यहाँ पर है जी ए ट्वेंटी, ये जी ए ट्वेंटी क्या है, इनएक्टिव फॉर्म है। यहाँ पर एंजाइम आता है जी ए थ्री ऑक्सीडेज, कन्वर्ट कर देता है जी ए वन में। इसे यहाँ लेकर के कौन आता है, ऑक्सिन। ऑक्सिन कहता है देखो मेरा एक दोस्त है जीए, मैं चाहता हूं कि वो मेरे साथ रहे, और वो साथ मेरे कब रह सकता है, जब तुम उसको एक्टिव कर दोगे, यानी तुम उसको बना दोगे। तो वो उसको वहां लेकर के आता है जी ए थ्री ऑक्सीडेज को। अब ये आकर के जी ए ट्वेंटी को कन्वर्ट कर देता है जी ए वन में। अब जी ए वन बन गया है। अब देखो चांस ये होते हैं कि जो जी ए वन बना है वो कन्वर्ट हो सकता है इनएक्टिव फॉर्म में with the help of G A two oxidase, वो कन्वर्ट हो सकता है जी ए एट में, और जी ए ट्वेंटी जो होता है वो कन्वर्ट हो सकता है जी ए ट्वेंटी नाइन में। लेकिन ऑक्सिन क्या करता है, इसकी सिंथेसिस तो करवाता ही है, साथ साथ उसके ब्रेकडाउन को भी रोकता है। कैसे, यहाँ पर ऑक्सिन आकर के ये जो जी ए टू ऑक्सीडेज है और यहाँ पर भी जो जी ए टू ऑक्सीडेज है आकर के उसको इनहिबिट कर देता है, रोक देता है। अब इसने अगर इन चीज़ों को रोक दिया है तो यहाँ पर जी ए वन लगातार बना रहेगा और जी ए ट्वेंटी भी बना रहेगा, और जी ए थ्री ऑक्सीडेज को तो लेकर के ही आया है, ये फटाफट उसको कन्वर्ट करके जी ए वन बनाता रहेगा। इसलिए जहां पर आई ए ए होता है वहाँ पर जी ए वन की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हाई देखने को मिलती है। ठीक है, तो इस तरीके से ऑक्सिन जो है हेल्प करता है जीए के बायोसिंथेसिस में। अब हमने क्वेश्चंस कर लिए हैं, अब बारी है कुछ पीवाईक्यूज को करने की। कुछ क्वेश्चन मैं सोल्व करूँगी, कुछ आपको करके बताने हैं, कमेंट करके मुझे बताना है उसका आंसर क्या होगा। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है मैं करवा देती हूँ। देखो ये क्वेश्चन आया है जून 2019 के अंदर, कितना आसान है। Out of several GA identified in plant which one of the following is not bioactive. इन चारों में से कौन सा बायोएक्टिव नहीं है? अभी हम पढ़ के आए हैं GA 1, 3, 4, 7, ये क्या है? एक्टिव जीए है। इनसे अलग जो भी है सब कैसे है? इनएक्टिव है। तो ये भी एक्टिव है, ये भी एक्टिव है, ये भी एक्टिव है। GA five is not bioactive gibberellin, तो fourth will be the right answer for this question. Okay, next देखिएगा, ये आया है 2022 शिफ्ट 2 के अंदर, the plant hormone gibberellin are a group of. ये क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएँगे कि जो जीए है वो क्या होते हैं, मोनोटार्पिन्स होते हैं या डाइटार्पिन्स होते हैं या ट्राई होते हैं या सिस्किटर्पिन्स होते हैं। ये सब आप मुझे कमेंट करके बताएँगे कि इसका आंसर क्या होगा। बेहद ही आसान है, आप बता सकते हैं। आगे देखिएगा, ये आया हुआ है जून 2022 शिफ्ट 2 के अंदर। क्वेश्चन क्या दिया है, ठीक है, इसको मैं करवा देती हूँ। Following statement were made regarding gibberellin biosynthesis in plant and fungi. Plant के बारे में और फंजाई के बारे में जो जीए फॉर्म होता है उसके बारे में यहाँ आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है और पूछा है कौन कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। देखिए फर्स्ट में क्या लिखा है, two separate enzyme are involve in synthesis of ent-kaurene from GGDP in plants. आ गया ना क्वेश्चन, देखो कह रहा है कि प्लांट के अंदर जो जीजीडीपी होता है यानी जेरेनाइल जेरेनाइल डाइफॉस्फेट, उससे जो एंटकोरिन बनता है, कहाँ बनता है? ये प्लास्टिड के अंदर बनता है। तो इसके कन्वर्जन के लिए प्लांट में दो अलग-अलग टाइप के एंजाइम होते हैं, बिल्कुल होते हैं, हमने पढ़ा है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, दो एंजाइम होते हैं। लेकिन अगर आप फंगस के अंदर, अंदर देखते हैं तो फंगस के अंदर जीजीडीपी से जो एंटकोरिन बनता है वहाँ पर केवल एक ही एंजाइम ये काम कर देता है। हालाँकि प्लांट में हमने पढ़े हैं दो एंजाइम होते हैं, लेकिन फंगस के अंदर केवल एक ही एंजाइम होता है जो दो तरीके से काम करके उन दोनों एंजाइम की तरह एक्ट कर रहा होता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, आप इसको ऐड ऑन कर सकते हैं। देखिए फंजाई के अंदर only a single bifunctional enzyme catalyse the synthesis of ent-kaurene from the GGDP. Okay, तो हमारा ये स्टेटमेंट भी जो है <clears throat> सही हो जाएगा।
आगे दिया है GA biosynthesis gene are mostly clustered on a single chromosome in fungus. Fungus के अंदर जीए को बनाने वाले जो जीन होते हैं वो एक ही क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होते हैं। ऐसा नहीं कि एक एलील मतलब एक जीन किसी और क्रोमोसोम पर है, एक जीन किसी और पर है। फंगस के अंदर एक ही जीन पर आ, मतलब एक ही क्रोमोसोम पर वो सारे जीन प्रेजेंट होते हैं जो जीए बनाते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी आप अपने नोट्स में ऐड ऑन कर सकते हैं, ये सही है। देखिए लिखा भी है GA biosynthesis gene are mostly clustered on a single chromosome in fungi. ठीक है, तो इसमें लिखा है GA biosynthesis gene are randomly located on chromosomes, तो ये गलत हो जाएगा। तो ए सही है, बी सही है और सी सही है। ए बी सी यानी कि first option will be the right answer. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, ये तो अभी आया हुआ है दिसंबर 2023 में ही, शिफ्ट टू के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है और देखिए कितना आसान है। Following statement are made regarding the plant hormone gibberellin. First लिखा है gibberellin are ubiquitous in plants and are also present in several fungi. बिल्कुल सही बात है, जो जीए होते हैं वो प्लांट में मिलते हैं। इस वर्ड का मतलब है कि हर एक प्लांट में मिलते हैं, हर जगह मिलते हैं और कुछ फंगस में भी मिलते हैं। ऑब्वियसली मिलते हैं क्योंकि फंगस से ही वो फर्स्ट टाइम डिस्कवर हुए थे, रिकॉग्नाइज हुए थे। क्या नाम है उस फंगस का? फ्यूजे, फ्यूजेरियम फ्यूजेकुराई। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट सही हो जाएगा, ए सही है। ठीक है, तो ये हमारा स्टेटमेंट सही है। बी में क्या लिखा है? G A one is the most abundant gibberellin form in fungus Fusarium fujikuroi. ठीक है, हमने क्या पढ़ा है कि इस फंगस के अंदर सबसे ज्यादा मिलने वाला जीए कौन सा है? जीए थर्ड है, ना कि जीए वन। तो ये स्टेटमेंट जो है हमारा गलत हो जाएगा। बी गलत है, तो देखिए ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। ए सही है, थर्ड में ए नहीं दिया है तो ये भी गलत। आगे देखिए, the exogenous application of gibberellin G A three stimulate the dramatic stem elongation in the dwarf maize mutant but has little effect on the tall wild type plant. ये कह रहा है कि हमारे पास जो है दो टाइप के प्लांट हैं, एक ड्वार्फ है, छोटा है हाइट में, और एक क्या है, बड़ा है। हमने इन दोनों को जीए दिया है बाहर से, इसको भी जीए दिया है और इसको भी जीए दिया है। तो देखने को मिला है कि ये जो शॉर्ट वाला है, ड्वार्फ वाला है, इसकी हाइट जो है काफी अच्छी बढ़ गई है, लेकिन ये जो सेकंड वाला जो पहले से ही टॉल था उसकी हाइट में थोड़ा बहुत डिफरेंस आया है।
तो ऐसा तो होगा ही ऑब्वियसली। देखो क्यों, क्योंकि जो ड्वार्फ रहा है इसका मतलब है कि इसमें जीए की सिंथेसिस नहीं हुई है, हमने बाहर से जीए दिया है तो ऑब्वियसली इसका जो लेंथ है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि जो जीए यहाँ काम करता है वो हमने बाहर से दे दिया है। लेकिन ये जो टोल वाला प्लांट है उसमें ऑलरेडी जीए प्रेजेंट है, जीए जितनी हाइट जीए को बढ़ानी थी उसने बढ़ा दी है। अब हम बाहर से चाहे एक्स्ट्रा दें या ना दें उसकी हाइट लगभग सेम ही रहेगी, क्योंकि उसमें ऑलरेडी जीए प्रेजेंट है और जीए को जितनी हाइट बढ़ानी है उसने बढ़ा दी है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा कि अगर हम जिब्रेलिन को बाहर से देते हैं तो वहां पर जो ड्वार्फ मेज म्यूटेंट प्लांट है उसका जो स्टेम, स्टेम इलोंगेशन है वो हो गया है, लेकिन जो टोल प्लांट है उसमें बहुत ही कम चेंजेस हमें देखने को मिले हैं, तो ऐसा तो होगा ही। तो सी भी हमारा सही है। डी में देखिए लिखा है the application of exogenous gibberellin cause up regulation of G A twenty oxidase and G A three oxidase gene. ये कह रहा है कि जैसे ही आप, अ, जीए को बाहर से अप्लाई करते हैं तो वो क्या करता है, प्लांट के अंदर जो जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज है और जो जी ए थ्री ऑक्सीडेज है उसके जीन का अप रेगुलेशन कर देता है। तो देखो ये स्टेटमेंट गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज और जी ए थ्री ऑक्सीडेज अभी हम देख के आए हैं क्या करते हैं, ये बायोएक्टिव जीए बनाते हैं और फिर जीए क्या करता है, अपना फंक्शन करता है। लेकिन जब हमने बाहर से पहले ही जीए दे दिया है, मतलब पहले हमने क्या किया है, बाहर से हमने ये दे दिया है ये, तो वो सीधा फंक्शन करेगा, वो इनको क्यों अपरेगुलेट करेगा, है ना। हमने क्या किया है, पहले से ही ये चीज दे दी है तो वो सीधा अपना फंक्शन करेगा, अब उनको क्यों अपरेगुलेट करेगा वो, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, फोर्थ गलत है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। इन चारों में ए सही है और सी सही है, बी गलत है और डी गलत है, यानी fourth option will be the right answer. चलिए आगे देखते हैं। दिसंबर 2023 शिफ्ट 1 का ये क्वेश्चन है और बेहद ही आसान है। हालांकि हमने ये सारी चीजें नहीं पढ़ी हैं, लेकिन जो दो पढ़ी हैं उससे भी अपना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। देखिए हमने पढ़ा है कि ऑक्सिन किससे बनता है, ऑक्सिन बनता है ट्रिप्टोफैन से, तो ए का हो जाएगा थर्ड। अभी हम पढ़ के आए हैं जो जिब्रेलिन होता है वो किससे बनता है, जेरेनाइल जेरेनाइल डाइफॉस्फेट, यानी कि जी जी डी पी से बनता है, तो डी का हो जाएगा 1। देखो एक बार मैच करो, ए का थर्ड और डी का 1, ए का थर्ड और डी का 1, हमको केवल थर्ड स्टेटमेंट में ही, थर्ड ऑप्शन में ही दिया है, तो इन दो से भी हम अपना आंसर कर सकते हैं।
आगे हम पढ़ेंगे कि जो इथिलीन होता है, जो साइटोकाइनिन होता है वो बनता है एडिनोसिन मोइटी से, और जो इथिलीन होता है वो बनता है one amino cyclopropane one carboxylic acid से बनता है। हम डील करेंगे आगे इनके साथ में भी, पर फिर भी बताया ये है कि इन दो ऑप्शन से भी आप, इन दो मैचिंग से भी आप अपने सही आंसर पर पहुंच गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर third option will be the right answer. चलिए, तो आज का लेक्चर हमारा कंप्लीट हो गया है। हमने क्या पढ़ा है, जीए के बारे में हमने डिस्कवरी पढ़ ली है, इंट्रोडक्शन पढ़ लिया है, बायोसिंथेसिस पढ़ ली है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे इसका सिग्नलिंग। हालांकि सिग्नलिंग थोड़ा सा अच्छा खासा टाइम ले सकता है और यहाँ से पीवाईक्यूज भी काफ़ी अच्छे आए हुए हैं, तो हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो में हम यही कर पाएँ। उससे नेक्स्ट में हम कुछ म्यूटेशन के केस हैं वो पढ़ेंगे, प्लस इसका जो फंक्शन है वो पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इसके पीवाईक्यूज को सोल्व कर लेंगे। जब तक ये वीडियो आती है मेक श्योर आप इस जो भी हमने पढ़ा है उसको अच्छे से कर लेंगे। अच्छा, एक बात और है कि ऑक्सिन की जो पीडीएफ है वो मैंने अभी तक शेयर नहीं की है, अभी मैं थोड़ी देर में कर दूंगी। ऑक्सिन का भी कंप्लीट पीडीएफ और जीए का भी कंप्लीट पीडीएफ जो है मैं आपके पास टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि है apnasapnajrf 2.0। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। कोई डाउट अगर है तो कमेंट करके जरूर पूछना। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.